नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अशोका पिलकॉन के सेप्टी रेनिंग प्रोग्राम में आज हम फायर सेप्टी टॉपिक पर बातचीत करेंगे फायर सेप्टी में हम देखेंगे कि फायर यानि की आग लगने के क्या समभव्य कारण होते हैं आपको लगने से कैसे रोका जा सकता है फायर एक्विप्मेंट के प्रकार फायर लगने के बाद उसे नियंत्रित करने के तरीके इत्यदी के बारे में आज हम जानकारी लेंगे फ्यूल ओक्सिजन और हीट ये तीनों चीजें अपस में संपर्क में आती हैं तब आग लगती है या पर पैदा होती है देखी जैसे कि चितर में दिखाया गया है कि प्रियाप्त आक्सिजन प्रियाप्त उश्मा और तहन्जिल पर्धा ये तीन चीजें चाहिए आग लगने के लिए अगर इन तीनों में से किसी भी एक चीज़ को अलग कर देंगे तो आग आपकी नहीं लगेगी कर देंगे नहीं प्रियाप्त आगी अगनी शमनियत्र बेसिकली पांच प्रकार्गी होते हैं पहला होता है शोलिड वाटर का दूसरा होता है पाउडर बेस्ट तीसरा फोम चोथा कार्बन डाइकसाइड पाजवा वाट कर्मिकल इसमें देखिए जो मैंने पांच सिलेंडर लगाए है इसमें कलर कोडिंग भी है अब जब भी सिलेंडर फायर सिलेंडर देखेंगे उन पर भी कलर कोडिंग भी लेग आपको पहले जो सिलेंडर है उसमें वाइट कलर की पट्टी है दूसरे वाले में ब्लू कलर की तीसरे वाले में राइट यहलो कलर की है इस आर्म दार्ट यहलो कलर की हैए तो कौश सुधा साथिष्टिप्षियंटर कब और किस प्रेयोग किया जाहेगा फ्सार्म क्षेवा छेए डीसक्रिप्षिन में इस ग्रीटम चज़कर गोई है देखिए यह पहले वाला स्लेंटर कहां पर यूज नहीं करना यह केवल ए टाइप के फायर पर यूज कर सकते हैं दूसरे स्लेंटर को आप यह पाउट बेज होता है एबीजी स्लेंटर तीसरा स्लेंटर फॉम बेज जो केमिकल वाली फायर पर यूज होगा जो था जो स्लेंटर है वो कार्बन डाइक्सेंट स्लेंटर है जो बिजगी वाली आग पर यूज़ होगा और पाचवा है वाटर के वैट केमिकल जो के टाइप की फाहर पर ही यूज़ किया जाएगा या जाएगा कि जानते हैं कि आसरूल क्या है कि इसको चलाने से प्हले हमको क्या देखना विन्च डारेक्शन अभी इसका हव्य का डिरेक्शन किस साइड में जा रहा है उच साइड में तो हमको कहा से चलाना में यहाν से चाले इसको को एम को हमको आगे पकरना है और वहां से पकर के एम करना है सचीन बहुत इदा पीछे से बोडी पोस्ट सीधा करो एम आगे पकरो टिप टिप पे पुल एम उसके बाद स्क्वीज दबाईए और हिलाओ भ्शे मेंशनी लुटको पहते हैं वहीं है पालाइए ग्लाइए नल फंचे कि राड़ी में पच्वीज दें झाल झाल